हेलो एवरीवन, दोस्तों आज हम plinth beam के रिगार्डिंग किस प्रकार की रेनफोर्समेंट डिटेल होनी चाहिए उसको बात करेंगे पूरे वीडियो में, और मिस्त्री जो है आपके घर में किस प्रकार की गलतियां करते हैं plinth beam बांधने में उसको ध्यान से समझेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले मैं बता दूं आपको कि आपके जो plinth beam को रेनफोर्समेंट कैसे बांधना है। आपको बॉटम में चार रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करने हैं जो कि आपके ट्वेल्व एम टाया के होने चाहिए, और टॉप में आपके दो रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करने होंगे जो कि ट्वेल्व एम टाया के होने चाहिए। बॉटम में रेनफोर्समेंट ज़्यादा प्रोवाइड करने का रीज़न ये होता है कि बॉटम में आपका जो है टेंसाइल मूवमेंट बहुत ज़्यादा आता है, इस कारण हम लोग बॉटम में चार रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं, और टॉप में जो हमारे कंप्रेशन में रहता है तो वहाँ पे हमारा कम आता है मूवमेंट, इसलिए हम वहाँ पर दो प्रोवाइड करते हैं। और साथ में आप देखेंगे कि सपोर्ट के जो है कॉर्नर पे हमने एल बाई फोर डिस्टेंस पे जो है एक्स्ट्रा बार बांधे हुए हैं, आपको दिख रहे होंगे छोटे छोटे रॉड जो बंधे हुए हैं सपोर्ट के दोनों साइड से। ठीक है, तो ये आपको करना है। उसके बाद जो गलतियां करने से बचना है आपको, जो मिस्त्री लोग घर में आपके काम करते हैं, देख रहे होंगे यहाँ पर जो है कॉर्नर पे आपके जो है मेन बार को सीधा सीधा निकाल दिया गया है, वहाँ पर इन्होंने कोई भी डेवलपमेंट लेंथ प्रोवाइड नहीं किया है। यानी कि जो हम एल शेप में एक्स्ट्रा जो है बार को मोड़ते हैं नाइन्टी डिग्री में ऊपर और नीचे, तो वो यहाँ पर प्रोवाइड नहीं किया गया है, जो कि बहुत ज़रूरी है। अगर ऐसा आप नहीं करते हैं तो कॉलम और बीम के बीच में जो है प्रॉपर बॉन्डिंग नहीं बनती है। देखिए यहाँ पर जो है बार सीधे सीधे यहाँ पर निकाल दिए गए हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, गलती आपको ध्यान देना है। ये जो आपको रॉड दिख रहे हैं ऊपर और नीचे के, इसको आपको एल शेप में में मोड़ना है ताकि जो है कॉलम और बीम के बीच में प्रॉपर बॉन्डिंग बन सके और आपका जो है बीम वो कभी भी आपका शियर स्ट्रेस में फेल मत हो। तो इस गलती को ध्यान रखेंगे, वरना मिस्त्री आपका घर पूरा बर्बाद कर देंगे। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको ध्यान देना, आपको उसको खुद सुपरविजन करना होगा। यदि मिस्त्री गलत कर रहे हैं तो आपको उनको बताना होगा। ठीक है, तो उसको ध्यान देंगे दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।